आज मैं एक ऐसी स्टोरी बताता हूं, मतलब इसे स्टोरी की तरह नहीं बल्कि ये रियल इंसिडेंट है और ये इंसिडेंट डीप फेक का है। तो डीप फेक के बारे में मैं पहले कई बार वीडियोस बना चुका हूं। रिसेंटली रश्मिका मंदाना का एक डीप फेक वीडियो वायरल हुआ था, तो इंडिया में काफ़ी बज़ क्रिएट हुआ था कि डीप फेक क्या है। उसके बाद काफ़ी गवर्नमेंट के भी ट्वीट आए थे और गवर्नमेंट ने इसमें इंटरवीन भी किया, कहा गया कि सोशल मीडिया इन सब वीडियोस को हटाएं, डीप फेक को। तो हांगकांग में डीप फेक का एक बहुत बड़ा फ्रॉड का मामला है। दरअसल क्या हुआ है कि एक मल्टीनेशनल कंपनी है, अब उस कंपनी के एक एम्प्लॉय से लगभग 25 मिलियन डॉलर, यानी अगर रुपए में बदलें तो लगभग 200-205 करोड़ रुपए होते हैं, ठग लिए गए। अब ये काफ़ी आसानी से स्कैमर्स ने ये काम कर दिया और इसके पीछे की पूरी कहानी डीप फेक पे टिकी हुई है। तो डीप फेक की वजह से ये कैसे हुआ? दरअसल कंपनी के एम्प्लॉय को ऑफिस के ही CFO, CMO की तरफ से कॉल आती है और एक मीटिंग स्केड्यूल की जाती है और बताया जाता है कि एक मीटिंग है, काफ़ी इंपॉर्टेंट मीटिंग है। मीटिंग में सारे लोग होते हैं, कंपनी का CMO, CFO और जितने सारे हाई लेवल अधिकारी होते हैं वो सारे होते हैं। वो शख्स भी होता है, उससे बातचीत की जाती है और at the end of the day उससे 25 मिलियन डॉलर्स ट्रांसफ़र करा लिए जाते हैं। ट्रांसफ़र करने के बाद ये पता चलता है कि जितने सारे जो वीडियो कॉल पे ऑफिस के CMO, CFO वगैरह थे वो थे ही नहीं, मतलब असलियत में वो थे ही नहीं, वो दरअसल फ्रॉडस्टर्स का किया गया था पूरा सेटअप। यानी फ्रॉडस्टर ने डीप फेक वीडियो के मदद से पूरा लगभग 200 से ज़्यादा करोड़ रुपए का उनके साथ ठगी हो चुकी। उसके बाद जब पुलिस में कंप्लेन गई तो पता चला कि ये जो जितने सारे जिन कंपनी के जिन हायर एम्प्लॉयज़ के, फॉर एग्जांपल CMO, CFO वगैरह के वीडियोस जो पब्लिकली अवेलेबल थे, उनका यूज़ करके डीप फेक वीडियो तैयार किया गया और उसके बाद पूरी की पूरी ठगी हुई। तो जिसके साथ ये ठगी हुई उसने बताया कि उसे शुरू में इस बात का आभास हुआ कि हो सकता है कि ये फिशिंग हो, क्योंकि इनिशियली उसे जब कॉल पे बात की जा रही थी उस समय लगा, बट उसने ये भी कहा कि उसको यकीन ही नहीं हुआ क्योंकि कंपनी के जितने सारे टॉप लेवल के एम्प्लॉयज़ थे, CMO, CFO वगैरह, उन्हें देख करके वीडियो में ऐसा लगा ही नहीं कि वो डीप फेक है या फिर वो नकली है। आवाज़ भी बिल्कुल असली थी, चेहरे के सारे एक्सप्रेशंस भी असली जैसे लग रहे थे, बातचीत करने का तरीका भी असली लग रहा था। मतलब उसे ऐसा लगा ही नहीं कि ये कोई फ्रॉड हो रहा है। इनिशियली उसे थोड़ा सा डाउट हुआ था, बट बाद में चूंकि काफ़ी सारे लोग एक साथ ही थे तो उसे पूरा यकीन हो गया कि ये असल में ही ऐसा हो रहा है और कंपनी को हो सकता है कि पैसे की ज़रूरत होगी या फिर जो भी मैटर है। हालांकि अभी तक पुलिस ने इस कंपनी के बारे में नहीं बताया कि कौन सी कंपनी है, डिटेल हाइड करके रखी गई है अभी तक। तो अब ऐसा कैसे पॉसिबल है? आपके मन में भी ये सवाल उठ रहा होगा कि ये कैसे मुमकिन है कि डीप फेक से इस तरह के वीडियो बन जाएं। तो डीप फेक के बारे में मैंने पहले कई बार बताया। तो डीप फेक में होता क्या है कि जो पब्लिकली अवेलेबल जितने सारे फुटेज होते हैं किसी भी शख्स के, उनकी आवाज़ होती है, तो उसको क्या होता है कि वो जो डीप फेक बनाने के लिए जो टूल होता है उसमें सबको फीड कराया जाता है, एनकोडर और डिकोडर वगैरह होते हैं। तो उसमें बिल्कुल जिस तरीके से अभी आपको भी पता होगा कि एआई वॉइस बनाना आजकल कितना आसान है। एक वेबसाइट पे जाएंगे, फ्री में आप किसी की वॉइस को कॉपी कर सकते हैं। तो वॉइस को कॉपी करना उनके लिए कोई बड़ा इशू नहीं था, थोड़ा बहुत वॉइस की सैम्पलिंग लेकर के उन्हें कॉपी कर लिया गया। उसके बाद काम होता है एक्सप्रेशंस का। फॉर एग्जांपल अगर डीपफेक वीडियो होता है तो एक्सप्रेशंस में ज़्यादातर लोग मार खा जाते हैं क्योंकि हूबहू एक्सप्रेशंस मैच करना मुश्किल होता है। बट अगर ज़्यादा पब्लिकली अवेलेबल वीडियो ज़्यादा है, उनकी क्वांटिटी वीडियोस के ज़्यादा है, तो एक्सप्रेशंस भी मैच करना आसान होता है, यानी वीडियोस लगेंगी ही नहीं कि नकली हैं और वो रियल टाइम ऑपरेट करके इस तरह की ठगी होती है। नॉर्मली इधर भी इंडिया में भी साइबर क्रिमिनल्स आजकल एक्टिव हो रहे हैं जो डीप फेक वीडियोस का मदद ले रहे हैं। यहाँ आजकल ऐसा होता है कि वो बेसिकली कॉल करते हैं और उधर से आपके जान पहचान दोस्त रिश्तेदार की तरह लगते हैं देखने में और आपसे कुछ पैसे मांगते हैं और ठगी कर लेते हैं। बट इंडिया में फिलहाल डीप फेक ज़्यादा सोफिस्टिकेटेड नहीं है, लेकिन रश्मिका मंदाना का जब वीडियो वायरल हुआ था, डीप फेक वीडियो वायरल हुआ था, उसके बाद से अब जो डीप फेक के केसेस आ रहे हैं या फिर जो क्राइम हो रहे हैं डीप फेक वीडियोस के, वो ज़्यादा रियल लग रहे हैं, ऑथेंटिक देखने में लग रहे हैं कि एक नॉर्मल यूज़र को पहचानना मुश्किल हो जाता है कि असली है या डीप फेक है। तो मैं आपको बता देता हूं कि अगर आपके साथ भी खुदा ना खास्ता इस तरह का कोई स्कैम होने वाला होता है या फिर आपको कोई कॉल करके इस तरह की चीज़ें करता है, पैसे मांगता है और आपका ही कोई जान पहचान का फेस है, दोस्त है, रिश्तेदार है, कलीग है, कोई भी है, तो आपको मेक श्योर करने के लिए उसे मतलब उसके नंबर पे, अगर नंबर सेव है उसका, तो उसके नंबर पे डायरेक्ट कॉल करके उससे आपको कंफर्म करना पड़ेगा कि उसको ही ज़रूरत है या नहीं। आप बीच बीच में जैसे अगर लेट से अगर वीडियो कॉल आता भी है और उधर से ऐसा लगता है कि कोई जान पहचान का इंसान है, कोई ऐसी डिमांड करता है पैसे की, तो आपको कॉशियस हो जाना है और तुरंत ये सोच करके कि वीडियो कॉल है सही ही होगा, फोटो तो देखी ली, वीडियो तो देखी ली, बट the thing is कि सही नहीं होता है आजकल Deepfake Scam में, तो आपको वेरीफाई करना है। वेरीफाई करने का बेस्ट तरीका यह है कि आप, जाहिर सी बात है, दोस्त रिश्तेदार कोई भी हो, कलीग हो जो मांग रहा है, तो उसके बारे में आपको मतलब आपको जानकारी होगी और उसका मोस्ट प्रोबेबली आपके फ़ोन में उसका नंबर भी होगा, उसकी ईमेल आईडी भी होगी। तो आप एक बार मैं सजेस्ट करूंगा कि उससे क्रॉस चेक कर लें, कॉल करके या ईमेल करके या फिर डायरेक्ट उससे उसके किसी दोस्त से बात करके अगर रीचेबल नहीं हो, क्योंकि ये काम तब करते हैं जब जो रियल पर्सन है वो अवेलेबल नहीं होता है। तो ऐसे में क्या होता है कि डीपफेक के ज़रिए कोई आपको कॉल करता है, वीडियो कॉल, और आप रियल पर्सन जो वही इंसान है उसको कॉल करते हैं, तो कुछ समय के लिए उसका फ़ोन या तो not reachable बताता है या फिर उससे बात ही नहीं होती है। तो जो स्कैमर्स हैं ये भी रियल टाइम नोटिस करते हैं, इनफैक्ट पूरी रेकी करते हैं कि जो जिस शख्स की तरह वो बात कर रहे हैं, जो प्रिटेंड करके बन रहे हैं, तो वो उस समय पे कहाँ पे है। तो मोस्टली ऐसा होता है कि या तो वो रियल वाला इंसान है या सो रहा होता है या फिर कहीं ट्रैवल कर रहा होता है या उस समय पे उसका फ़ोन ऑफ होता है या फिर कोई काम कर रहा होता है। तो बेसिकली जो क्रिमिनल्स होते हैं सबसे पहले यही रिसर्च करते हैं कि जिनका डीपफेक बना करके पैसे की ठगी करनी है, साइबर क्राइम करना है, वो उस वक्त पे क्या कर रहा है। मोस्ट प्रोबेबली ट्रैवल कर रहा होगा या फिर सो रहा होगा या फिर कोई भी काम कर रहा होगा। मतलब ये कि आप उस तक पहुंच नहीं पाए, मतलब वो रीचेबल ना हो, तब आप कॉल ही करते रहेंगे, उसे वेरीफाई ही करते रहेंगे, तब तक ये आपके पैसे ठग करके चले जाएंगे। तो मैं आपको बता रहा हूं कि तब तक इस तरह की कदम ना उठाएं किसी को पैसे ट्रांसफर करने के लिए अगर वीडियो कॉल आता है तो, जब तक कि आप उस रियल पर्सन से फ़ोन पे बात ना कर लें और उससे बिल्कुल क्रॉस चेक ना कर लें कि वो वही था या फिर उसके बिहाफ पे, या फिर बिहाफ तो नहीं कहेंगे, या फिर उस तरीके का कोई बन करके आपको कॉल करके ठग रहा है। I hope कि आपको ये वीडियो समझ आया हो और डीपफेक आप समझ पा रहे हो, क्योंकि धीरे धीरे इंडिया में भी डीपफेक के क्राइम्स ज़्यादा हो रहे हैं और डीपफेक वीडियोस का यूज़ करके लोगों को काफ़ी तेज़ी से ठगा जा रहा है। इसी वजह से अगर आपको जानकारी रहेगी कि ऐसा भी कुछ होता है तो जाहिर सी बात है कि आप इससे आराम से बच सकते हैं।